नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम आज एक बार पुनः आपका InFocus Civil Academy में स्वागत है। दोस्तों आज हम बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर का वीडियो लेके आए हैं जो आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही जबरदस्त होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण होगा और यहाँ से एक प्रश्न आने की संभावना जरूर से जरूर होगी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम करंट अफेयर के पिछले कुछ महीनों में जो चर्चित स्थल रहे हैं वो भारत के भी हो सकते हैं और वो स्थल विश्व के भी हो सकते हैं, उनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जो पॉइंट है उनकी चर्चा करेंगे। इससे पहले हम वीडियो स्टार्ट करें, वही हमेशा की तरीके से एक थोड़ा सा मोटिवेशनल आपको लाइन सुनाएंगे, उसके साथ ही हम करंट अफेयर के वीडियो में आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों हम चलते हैं थोड़ा सा मोटिवेशनल लाइन की तरफ और ये लाइन है दोस्तों, ये कहते हैं कि ताल्लुक कौन रखता है किसी नाकाम से, ताल्लुक कौन रखता है किसी नाकाम से, लेकिन मिले जो कामयाबी सारे रिश्ते बोल पड़ते हैं। सभी दोस्तों आप लोग जानते होंगे कि जब तक आपको नाकामयाबी मिलती है या जब तक आपको सफलता प्राप्त नहीं होती है तब तक दोस्तों आपके बारे में सभी लोग आलोचना की टिप्पणियां करते रहते हैं और जैसे ही एक बार आपको सफलता मिल जाती है वैसे ही सबकी जुबानें बंद हो जाती हैं। सभी रिश्तेदारों और जो आपके जो भी आलोचक भाई बंधु होते हैं सभी शांत हो जाते हैं। तो वही लाइन है कि ताल्लुक कौन रखता है किसी नाकाम से, ताल्लुक कौन रखता है किसी नाकाम से, लेकिन मिले जो कामयाबी सारे रिश्ते बोल पड़ते हैं। मेरी खूबी पे रहते हैं यहाँ अहले या जवां खामोश, मेरी खूबी पे यहाँ रहते अहले जवां खामोश, मेरे ऐबों पर चर्चा हो तो गूंगे बोल उठते हैं। दोस्तों जब आपके ऐबों पर चर्चा होती है तो जो नहीं भी बोलता है वो भी बोलने लगता है। तो ये लाइन बहुत ही महत्वपूर्ण है सफलता के लिए और आपको मेहनत करने के लिए आगे की तरफ प्रेरित करेगी। तो दोस्तों इसके साथ ही हम अब करंट अफेयर में हम देखेंगे कि आज हमें पढ़ना क्या है। तो हम आज की करंट अफेयर की क्लास में पिछले जो भी कुछ महीने रहे हैं उनमें जो चर्चित स्थल रहे हैं विश्व के और भारत के, उन सभी स्थलों से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट को मैपिंग में देखेंगे, बिल्कुल एक एक चीज को समझते हुए आगे बढ़ेंगे। तो चलो चलते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं, कह रहे हैं चर्चा चर्चितों की। यहाँ चर्चा चर्चितों की, चर्चितों का मतलब जो भी विश्व के देश चर्चित रहे हों, या आगे चल के हम अगला जो वीडियो होगा चर्चित व्यक्तित्व की बात करेंगे उसमें। आज के वीडियो में हम मुख्य रूप से चर्चित देश व स्थल की बात करेंगे जो भारत और विश्व से संबंधित होंगे। आगे देखते हैं क्या है भाई साहब। सबसे पहले हम ये देखो विश्व का मैप है और इस विश्व के मैप में जो भी महत्वपूर्ण चर्चित स्थल हैं और वहां के जो संबंधित बिंदु हैं वो आपके सामने स्लाइड में सामने हैं। दोस्तों सबसे पहला जो आपके सामने ये बिंदु है वो है पेरू। पेरू की बात करें तो पेरू की बात करें मेरे दोस्त तो ये पेरू जो है दक्षिण अमेरिका का एक देश है और इसकी राजधानी है दोस्तों लीमा, ठीक है ना।
और ये क्यों चर्चा में रहा है, जरा इसके चर्चा में रहने का देखते हैं कारण क्या है। तो दोस्तों अभी हाल ही में कुछ समय पहले पेरू में जीबीएस, क्या है मेरे दोस्तों, जीबीएस, जीबीएस का मतलब होता है गुइलेन बैरे सिंड्रोम। यहाँ पर यह सिंड्रोम काफी बड़ी मात्रा में फैल गया था, जिसके कारण यहाँ लोगों की समस्याएं पैदा हुई और फिर यहाँ की सरकार के द्वारा 90 दिन का एक स्वास्थ्य आपातकाल घोषित करना पड़ा। तो अभी अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए अभी हाल ही के एग्जाम में कि अभी हाल ही में किस देश ने अपने यहाँ जीबीएस सिंड्रोम के बढ़ते नजर को बढ़ते, बढ़ते हुए स्थिति को देखते हुए अपने यहाँ 90 दिन का स्वास्थ्य आपातकाल घोषित किया है, तो आप कहोगे भाई साहब वो देश है दक्षिण अमेरिका का, जिसका नाम है दोस्तों पेरू। और ये देश कहाँ पड़ता है? तो दोस्तों ये देश आपका ये लोकेशन है, मैंने आपको देश की लोकेशन बना दी। ये दोस्तों देश पेरू है, जहां पर जीबीएस सिंड्रोम के बढ़-, बढ़ने के कारण यहाँ पर 90 दिनों का दोस्तों क्या लगाया गया है, स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की गई है। कितने दिनों का? 90 दिनों का। तो ये पॉइंट आप याद रख लीजिएगा। इसके बाद अगला देश है दोस्तों नाइजीरिया। आखिरकार ये क्यों चर्चा में रहा है? तो इसके चर्चा में होने का सबसे महत्वपूर्ण कारण है दोस्तों कि इस देश में खाद्य पदार्थ इतने महंगे हो गए थे, खाद्य पदार्थों की महंगाई को कंट्रोल करने के लिए यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं बोला अहमद टिनुबू, टिनुबू, इन्होंने यहाँ पर आपातकाल की घोषणा कर दी है। कोई पूछे अभी हाल ही में कहाँ पर फूड की कीमत बढ़ने से, वहां खाद्य पदार्थों की कीमत बढ़ने से वहां की सरकार ने आपातकाल की घोषणा की है, तो आप कहोगे वो देश है दक्षिण अमेरिका, सॉरी वो देश है अफ्रीका का, जिसका नाम है दोस्तों नाइजीरिया। और नाइजीरिया की कैपिटल इंपॉर्टेंट है, वो दोस्तों है अबूजा। क्या है दोस्तों? अबूजा। और अगर इस देश को मैप में देखा जाए तो दोस्तों ये मैप में ये है देश आपका नाइजीरिया, ये नाइजीरिया देश है। नाइजीरिया के ऊपर दोस्तों ये नाइजर देश है और बाकी आपस आ, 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 पास में इसके टोंगो, घाना, बेनिन, कई ऐसे छोटे-छोटे देश पड़ते हैं। तो बड़ा अच्छा देश है, बड़ा ये अफ्रीका महाद्वीप का ठीक-ठाक कंट्री है, यहाँ पर ठीक-ठाक डेवलपमेंट भी है। तो इस देश में ये समस्या आई थी, जिसके कारण वहां की सरकार के द्वारा आपातकाल की घोषणा की गई। इसके अलावा दोस्तों एक अगला जो महत्वपूर्ण चर्चा का विषय बना रहा है मलेशिया। मलेशिया में बेसिकली ऐसा क्या हुआ जिसके कारण हम उसे पढ़ेंगे आज और देखेंगे कि वो हम इस स्लाइड में क्यों लेके आए हैं। तो दोस्तों मलेशिया में हुआ क्या है कि यहाँ पर एच ए एल ने, जो भारत की हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है, इसने अपना क्षेत्रीय कार्यालय मलेशिया में खोला है, इसलिए भी मलेशिया थोड़ा चर्चा में रहा है। इसके साथ साथ मलेशिया में एक चीज और हुई है कि भारत का एक भुगतान समाधान प्रदाता कंपनी है जिसका नाम है रोजर पे, रोजर पे या रेजर पे भी इसको कहते हैं। ये जो है, ये जो है दोस्तों रेजर पे, इसने मलेशिया में अपना एक बेसिकली अपना एक सेंटर खोला है, अंतरराष्ट्रीय भुगतान गेटवे खोला है, जिसका नाम है करलेक करलेक बाय रेजर पे, तो ये इसलिए भी मलेशिया दोस्तों चर्चा में रहा है। तो मलेशिया के चर्चा में होने का कारण क्या क्या है? पहला कारण तो भाई साहब ये है कि एचएल ने यहाँ पर अपना एक क्षेत्रीय कार्यालय खोला है, और दूसरा चर्चा में होने का सबसे महत्वपूर्ण कारण है कि भारत का एक पेमेंट सिस्टम है जिसका नाम है रेजर पे, इसने वहां पर जाकर के अपना एक नया सेंटर खोला है, वहां पर अपना फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा, जिसका जो, जो किस नाम से खोला है आप कहोगे वो करलेक बाय रेजर पे के नाम से खोला है। तो इसलिए दोस्तों मलेशिया आपका चर्चा में था। मलेशिया देश कहाँ है उसकी लोकेशन की बात करें तो दोस्तों ये जो देश है इतना छोटा सा यहाँ पर पार्ट है और ये यहाँ पर पार्ट, इस कंप्लीट पार्ट को मलेशिया कहते हैं। और ये इसकी कैपिटल की अगर बात करें तो दोस्तों इसकी कैपिटल है कुआलालंपुर। इसकी कैपिटल क्या है? तो कैपिटल की बात करें तो दोस्तों इसकी कैपिटल क्या है? कुआलालंपुर। तो ये मलेशिया की बात हुई। अच्छा, इसके अलावा पेरू की बात हो गई, नाइजीरिया की बात हो गई, इसके अलावा मलेशिया की बात हो गई, क्या और कोई ऐसा देश है क्या जो अभी हाल ही में पिछले कुछ महीनों में चर्चा में रहा है? जी सर, एक और देश है जिसका नाम है न्यूजीलैंड। क्या नाम है दोस्तों? न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड ये ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया से कुछ दूर पर ही ये एक देश बसा है ऐसे न्यूजीलैंड। इस देश इस देश के चर्चा में होने का जो सबसे महत्वपूर्ण कारण है वो ये है दोस्तों कि इस देश ने अपने यहाँ सुपरमार्केट में बहुत बड़ा काम किया है और बहुत अच्छा काम किया है, सम्माननीय काम किया है इसने। इसने किया क्या है कि अपने यहाँ की सुपरमार्केट, यहाँ सुपरमार्केट ऐसे मार्केटों को कहा जाता है जहाँ खाद्य पदार्थों की बिक्री की जाती है या उससे संबंधित प्रोडक्ट वगैरह सारी चीजें बेची जाती हैं। अपने यहाँ समझ लो जैसे मॉल होते हैं वैसे वहाँ सुपरमार्केट होते हैं। तो यहाँ पर इसने किया क्या है इस देश ने कि अपने यहाँ सुपरमार्केट में कह दिया है कि भाई साहब इस मार्केट में किसी भी प्रकार के प्लास्टिक बैन बैग को बैन किया जाता है, अर्थात आप किसी भी चीज को कैरी करने के लिए प्लास्टिक बैग का प्रयोग नहीं कर सकते हो, जो कि पर्यावरणीय दृष्टि में बहुत ही उन्नत कार्य है जो इस देश ने किया है और पूरी दुनिया में ऐसा करने वाला ये पहला देश है। तो अपने आप में ये सम्माननीय कार्य है न्यूजीलैंड। ये है कहाँ? तो भाई साहब ये दक्षिण अमेरिका के साउथ में, इस तरफ साउथ वेस्ट में, साउथ ईस्ट में पड़ता है, साउथ इधर ये दो, दोस्तों लोकेशन है। और इसकी कैपिटल क्या है? तो आप कहोगे भाई साहब इसकी कैपिटल है वेलिंगटन है। तो इस चीज को भी आप ध्यान रख लीजिएगा। इसके अलावा और कौन सा देश है जो चर्चा में रहा है? एक देश दोस्तों दोस्तों और है जिसका नाम है इजराइल। इजराइल चर्चा में क्यों रहा है, इसका क्या कारण है, इसने ऐसा क्या कर दिया? तो भाई साहब इसने, यहाँ की सरकार ने पहला डिजिटल सरकारी बॉन्ड जारी किया है और ऐसा करने वाला विश्व का ये पहला देश बना है डिजिटल सरकारी बॉन्ड जारी करने वाला। इसलिए भाई साहब इजराइल को भी हम देखेंगे, ये भी चर्चा में रहा है। तो इजराइल है कहाँ? तो दोस्तों ये देश इजराइल है, छोटा सा यहाँ पर है, ये इजराइल है, ठीक है ना। इसकी कैपिटल क्या है? तो जेरूसलम है। तो ये कुछ विश्व के महत्वपूर्ण स्थल थे, महत्वपूर्ण देश थे जो हाल ही में पिछले कुछ महीनों में चर्चा में थे। क्यों चर्चा में थे, उनसे संबंधित क्या महत्वपूर्ण बिंदु है, उन सभी बिंदुओं की चर्चा मैंने कर दी। अब मैं जरा देखता हूं कि क्या मेरे देश में भी पिछले एक दो महीने में कोई चीज चर्चा में थी, कोई राज्य चर्चा में था, और अगर चर्चा में था तो क्यों था, जरा उसकी बात करते हैं। तो हम चलते हैं अपने देश की तरफ और हमारा देश आ गया ये सामने। ये हमारा दोस्तों देश है इंडिया, भारत, दो जो कहो सब सही है।
अच्छा, अभी यहाँ पर एक बहुत अच्छा काम किया गया है, बलिदान स्तंभ। अगर आपसे पूछा जाए कि बताओ भारत में किस राज्य में अभी हाल ही में बलिदान स्तंभ स्थापित किया गया है, इसके अलावा अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि बताओ अभी हाल ही में भारत में किस राज्य में एक निजी अस्पताल, निजी स्किन सेंटर खोला गया है, निजी स्किन का अस्पताल खोला गया है, या कोई आपसे कह दे बताओ भाई बानर वन कहाँ पर खोला गया है। बानरों से बेसिकली क्या है कि लखनऊ में एक बानरों ने बहुत अत्याचार कर रहे थे, लखनऊ में एक तरीके से बानर बहुत परेशान कर रहे थे लोगों के घर घर जा जा। तो यहाँ की सरकार अर्थात योगी जी ने क्या किया है कि लखनऊ से बाहरी क्षेत्र में बानर वन बनाए जाने की घोषणा की है कि भाई साहब बानरों को सुरक्षित रखने के लिए बानर वन बनाए जाएंगे ताकि ये जो है लोगों को परेशान ना करें। तो बानर वन बनाया गया है, बहुत सारी चीजें की गई हैं, क्या क्या महत्वपूर्ण था ये सारा आपके स्लाइड में है, तो मैं एक एक की चर्चा करता रहूंगा। सबसे पहले मैं बात करूं श्रीनगर में। श्रीनगर में ऐसा क्या किया गया है, ये पड़ता कहाँ है, तो ये जम्मू में पड़ता है, ठीक है ना, ये है जम्मू। यहाँ पर दोस्तों श्रीनगर है, श्रीनगर जम्मू कश्मीर की कैपिटल है। और ये क्यों चर्चा में रहा है, तो यहाँ गृह मंत्री अमित शाह जी ने, ये गृह मंत्री जो हमारे अमित शाह जी हैं, गृह मंत्री अमित शाह जी ने यहाँ पर क्या किया है, बलिदान पार्क स्थापित करवाया है। क्या, बलिदान पार्क के निर्माण की बेसिकली घोषणा की है। तो इसलिए अभी जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर चर्चा में रही है, क्योंकि यहाँ पर गृह मंत्री अगर कोई काम कर रहा है, किसी चीज का उद्घाटन कर रहा है, तो थोड़ा सा अच्छी बात होती है, ठीक है ना। तो अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए कि अभी हाल ही में अमित शाह गृह मंत्री जी द्वारा बलिदान स्तंभ की निर्माण की घोषणा किस राज्य में की गई है, तो आप कहोगे जम्मू कश्मीर। और ये कहाँ स्थापित होगा, तो आप कहोगे ये श्रीनगर में स्थापित होगा। इसके बाद मैं अगर कहूं कि भाई दिल्ली, दिल्ली चर्चा का विषय क्यों रही है, तो दिल्ली में चर्चा का जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो ये है कि यहाँ का एक सफदरजंग, सफदरजंग आपका रेलवे, सफदरजंग जो है अस्पताल है। यहाँ एक क्या है दोस्तों, सफदरजंग अस्पताल है। और इस अस्पताल में उत्तर भारत का पहला स्किन बैंक स्थापित किया जा रहा है दोस्तों। तो अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए कि अभी हाल ही में स्किन बैंक कहाँ स्थापित की जा रही है, तो आप कहोगे भाई साहब वो दिल्ली में स्थापित की जा रही है। किस अस्पताल में स्थापित की जा रही है, तो आप कहोगे सफदरजंग अस्पताल में। और ये काम कब किया गया है, तो 20 जून 2023 को किया गया है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रख लीजिएगा। तो ये दिल्ली से संबंधित हो गया, ये जम्मू कश्मीर से संबंधित हो गया। बात करते हैं अब उत्तर प्रदेश से संबंधित है नोएडा। ये चर्चा में क्यों रहा, तो भाई साहब यहाँ पर भारत के पहले वेद वन पार्क का उद्घाटन किया गया है। किसका उद्घाटन किया गया? वेद वन पार्क का उद्घाटन किया है। वेदों से संबंधित यहाँ कई सारी चीजें सुरक्षित रखी जाएंगी, ठीक है ना, जो लोग देखने जाएंगे मजा लेंगे। तो उत्तर प्रदेश के नोएडा में वेद वन पार्क के उद्घाटन किया गया है। और ये कहाँ पर बनेगा दोस्तों, ये नोएडा में बनेगा। नोएडा कहाँ है, उत्तर प्रदेश में है। तो ये बात जो है आपकी इस इलाके की हो गई, इसको भी आप समझ गए।
इसके बाद गुजरात का एक जगह है दोस्तों मेहसाणा, ये भी अभी चर्चा में रहा है। तो इसके चर्चा में रहने का कारण क्या है? तो दोस्तों मेहसाणा में एक स्कूल स्थापित किया गया है जो देश का पहला सहकारिता से संचालित स्कूल है। तो अगर आपसे पूछा जाए देश का पहला सहकारिता से संचालित स्कूल का नाम बताइए, तो आप कहोगे मोती भाई आर चौधरी सागर सैनिक स्कूल। क्या नाम लेंगे? मोती भाई आर चौधरी सागर सैनिक स्कूल। ये देश का पहला सहकारिता से, कंप्लीटली सहकारिता से संचालित स्कूल है। और ये कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये मेहसाणा में स्थापित किया गया है। ये कहाँ स्थापित किया गया है? मेहसाणा में स्थापित किया गया है। और किसने स्थापित करवाया है? तो ये गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। बेसिकली उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा। तो ये भी याद रख लेंगे। इसके बाद महाराष्ट्र का एक जगह बड़ी फेमस रही है अभी हाल ही में, जिसका नाम है दोस्तों भिवाड़ी तालुका। क्या दोस्तों नाम है? भिवाड़ी तालुका। ये महाराष्ट्र की है और ये बड़ी चर्चा में रही है। थाने जिला में पड़ती है। थाने जिला मुंबई के नीचे है। यहाँ पर ये देखो मुंबई है और यहाँ थाने जिला पड़ता है और यहीं पर ये भिवाड़ी तालुका पड़ती है। और ये चर्चा में क्यों रही है? इसलिए रही है क्योंकि इस भिवाड़ी तालुका को भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल गांव घोषित किया गया है। दोस्तों भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल गांव अगर कोई आपसे पूछ ले कौन है, तो आप कहोगे भिवाड़ी तालुका, जो महाराष्ट्र के कहाँ पड़ती है? थाने जिला में पड़ती है। इसके बाद मैं अगर बात कहूं तो मध्य प्रदेश का एक क्षेत्र है, मध्य प्रदेश का एक क्षेत्र है जो अभी चर्चा में रहा है, वो कौन है? तो निवाड़ी जिला। वो कौन सा है? निवाड़ी जिला। ये भिवाड़ी तालुका है, ये निवाड़ी यहाँ का जिला है। और ये चर्चा में इसलिए रहा है क्योंकि यह प्रदेश का दूसरा हर घर जल जिला बना है। मतलब प्रदेश का दूसरा हर घर जल जिला, मतलब इसमें हर घर जल पहुंचाने की जो है पूरी क्षमता पूरी की गई है। और आपको पता ही होगा इससे पहले देश का हर घर जिला कौन बना था, हर घर जल जिला कौन बना था? तो बुरहानपुर बना था। कौन बना था? बुरहानपुर। वो भी जो है आपका मध्य प्रदेश में ही पड़ता है। ये हर घर जिला बना था पूरे देश का पहला, ठीक है ना। और अभी हाल ही में एक दूसरा प्रदेश, इस प्रदेश का दूसरा जो जिला बना है हर घर जल, वो कौन सा है? निवाड़ी जिला है, जो कि मध्य प्रदेश में पड़ता है। ये याद रख लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों और क्या है, लखनऊ से संबंधित भी एक पॉइंट है, लखनऊ से संबंधित भी एक पॉइंट है। इसमें कहा गया है कि लखनऊ की राजधानी के बाहरी क्षेत्र में एक हम बेसिकली बानर वन स्थापित करेंगे। क्यों स्थापित करेंगे? क्योंकि भाई साहब लखनऊ के आसपास बांदरों ने आतंक ढा रखा है, इसलिए उनसे बचने के लिए एक बानर वन बनाया जाएगा ताकि लोग बानरों को परेशान भी ना करें और बानर सुरक्षित बने रहें। और ये काम भैया योगी जी ने किया है। और योगी जी सिंपल सी बात है, राम नाम और जो है हनुमान या अपने जो भी अच्छी अच्छी चीजें हैं इन पर अच्छा काम करते ही हैं, इसमें कोई दो राय ही नहीं है, ठीक है ना। तो कोई पूछे आपसे कि बानर वन कहाँ पर बनाए जाने की घोषणा की गई, तो बानर वन बनाए जाने की घोषणा जो है आपका लखनऊ में की गई, लखनऊ के बाहरी क्षेत्र में स्थापित होगा, ठीक है ना। इसके बाद और क्या है इंपॉर्टेंट, उत्तर प्रदेश का ही एक क्षेत्र है बरेली, जो काफी इंपॉर्टेंट है। ये क्यों चर्चा में रहा है दोस्तों? यहाँ पर नाथ गलियारा विकसित किए जाने की घोषणा की गई है। नाथ गलियारा बना जाए, बनाया जाएगा दोस्तों। आप जानते हो ये नाथ, नाथ बेसिकली भगवान शंकर जी से संबंधित है और इससे भगवान शंकर जी से संबंधित एक संप्रदाय है जिसे हम नाथ संप्रदाय कहते हैं और इस संप्रदाय के सभी मंदिरों को आपस में जोड़ने का प्रयास किया जाएगा। ये कहाँ पर स्थापित होगा दोस्तों? बरेली में बनाया जाएगा नाथ गलियारा। और इसके तहत कौन-कौन से मंदिरों को आपस में जोड़ा जाएगा? तो दोस्तों अलखनाथ जी को जोड़ा जाएगा, मणिनाथ जी को जोड़ा जाएगा, तपेश्वर नाथ जी को जोड़ा जाएगा मंदिर को, और धोपेश्वर नाथ मंदिर और पशुपति नाथ मंदिर और वानखंडी मंदिर, इन सभी मंदिरों को आपस में इंटरकनेक्ट किया जाएगा नाथ कॉरिडोर के आधार पर, नाथ कॉरिडोर विकसित करने के साथ ही, ठीक है ना। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट आज का जो पॉइंट है वो है नागालैंड का कोहिमा। क्या है दोस्तों? नागालैंड का कोहिमा। ये क्यों चर्चा में रहा? तो अभी दोस्तों आरबीआई अर्थात रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपना एक उप कार्यालय यहाँ पर खोला है, एक सब ऑफिस यहाँ पर स्थापित किया है, ठीक है ना। पूर्वोत्तर क्षेत्र में आरबीआई सही से काम कर सके इसके लिए आरबीआई ने नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र में, बेसिकली नॉर्थ ईस्ट में कहाँ पे खोला है तो नागालैंड में, नागालैंड में भी कहाँ तो उसकी कैपिटल कोहिमा में ये चीज खोली गई है। उप कार्यालय किसका? आरबीआई का। तो कोई पूछे आपसे आरबीआई का उप कार्यालय कहाँ खोला गया है तो आप कह दोगे भाई साहब ये जो है नागालैंड के कोहिमा में खोला गया है, ठीक है ना। इसके बाद और क्या इंपॉर्टेंट है, पूर्वी चंपारण जिला काफी चर्चा में रहा है। ये है कहाँ? तो आप कहोगे भाई साहब ये पूर्वी चंपारण जिला बिहार में पड़ता है। बिहार आपका ये है, यहाँ पर पड़ता है पूर्वी चंपारण जिला। और ये चर्चा में क्यों रहा है? तो भाई साहब यहाँ विश्व का सबसे बड़ा रामायण मंदिर बनाया जा रहा है। क्या बनाया जा रहा है? विश्व का सबसे बड़ा रामायण मंदिर बनाया जा रहा है। भाई साहब इतना बड़ा रामायण मंदिर बनाया जा रहा है कि जो कंबोडिया में अंकोर वाट का मंदिर है ना, उस मंदिर परिसर से भी ये मंदिर क्या होगा, ऊंचा होगा, जो कहाँ बनाया जा रहा है? चंपारण में, अर्थात बिहार, बिहार के पूर्वी चंपारण वाले जिले में बनाया जा रहा है, ठीक है ना। तो इसकी घोषणा की गई है कि बनाया जाएगा, अभी फिलहाल बनाया नहीं जा रहा, घोषणा की गई है और ये बनाया जाएगा। और ये घोषणा कब हुई है तो आप कहोगे 20 जून 2023 को ये घोषणा की गई थी सरकार द्वारा, ठीक है ना। इसके बाद अगला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो दोस्तों तेलंगाना का एक क्षेत्र है कोंडा कलगांव। क्या है दोस्तों? ये तेलंगाना है और यहाँ का एक क्षेत्र है दोस्तों कोंडा कलगांव। और कोंडा कलगांव कोई पूछ ले कहाँ पड़ता है तो तेलंगाना में रंगारेड्डी जिले में पड़ता है। कहाँ पड़ता है दोस्तों? रंगा रंगारेड्डी जिले में पड़ता है। चर्चा में क्यों था तो कहोगे भाई साहब यहाँ के जो सीएम हैं, अर्थात जो आपके तेलंगाना के सीएम है, सीएम चंद्रशेखर राव, इन्होंने क्या कहा है, क्या क्या बात की है कि यहाँ पर जो है देश की सबसे बड़ी निजी रेल कोच फैक्ट्री का उद्घाटन करवाया है। कोई आपसे पूछे देश के सबसे बड़े निजी रेल कोच फैक्ट्री कहाँ स्थापित की जा रही है तो आप कहोगे भाई साहब तेलंगाना में स्थापित की जा रही है कोंडाकल गांव में। कहां पर स्थापित की जा रही है? कोंडाकल गांव में। इस रेल कोच फैक्ट्री का दोस्तों नाम क्या दिया गया है तो इस रेल कोच फैक्ट्री का नाम दिया गया है मेघा रेल कोच फैक्ट्री। क्या नाम दिया गया है दोस्तों?
मेघा रेल कोच फैक्ट्री। इसके बाद अगर हम बात करें अन्य बिंदु की तो ये आंध्र प्रदेश से बिलोंग करता है। आंध्र प्रदेश दोस्तों ये है और यहाँ एक गुंटूर डिस्ट्रिक्ट पड़ती है। गुंटूर डिस्ट्रिक्ट काफी चर्चा में रही है, इसलिए चर्चा में रही है क्योंकि यहाँ पर मध्य पाषाण काल की एक पेंटिंग प्राप्त हुई है, एक रॉक पेंटिंग प्राप्त हुई है, जिसमें एक आदमी जो है, एक आदमी क्या कर रहा है, खेत को जोत रहा है। जोतते हुए एक व्यक्ति का चित्र प्राप्त हुआ है और ये आपको भाई साहब बहुत इंपॉर्टेंट है, आने वाले एग्जाम में चार पांच स्टार बना लेना, आपसे पूछा जरूर जाएगा कि ये बताइए अभी हाल ही में कहां पर मध्य पाषाण काल की एक पेंटिंग खोजी गई है, एक रॉक पेंटिंग है, पत्थर पर बना चित्र खोजा गया है जिस पर एक व्यक्ति खेत की जुताई कर रहा है। ये किस काल की है, अपने आप में याद रखना ये महा मध्य पाषाण काल की है। याद रखना कृषि के साक्ष्य जो हमें सर्वप्रथम प्राप्त होते हैं वो नौ पाषाण काल में प्राप्त होते हैं, लेकिन इस पेंटिंग में, ये जो पेंटिंग है आपकी मेसोलिथ, मेसोलिथिक काल की है। किस काल की है दोस्तों? मेसोलिथिक काल। मेसोलिथिक काल का मतलब होता है मध्य पाषाण काल की है और मध्य पाषाण काल इतिहास का वो काल है जिस समय मनुष्य ने सर्वप्रथम पशुपालन कार्य करना चालू किया था। हालांकि इस पेंटिंग में जोतते हुए एक व्यक्ति को दिखाया गया है, एक जमीन के छोटे से टुकड़े को जोतते हुए दिखाया गया है, जो ये बताता है कि नौ पाषाण काल से भी पहले कृषि के साक्ष्य प्राप्त हो रहे हैं। तो अपने आप में ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये जानकारी आपके लिए और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आने वाले ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इन सभी बिंदुओं को, सभी महत्वपूर्ण पहलुओं को आप लोग देखिएगा, पढ़िएगा और इसी तरीके के वीडियो प्राप्त करने के लिए आप InFocus Civil Academy का सब्सक्राइब चैनल सब्सक्राइब करते रहें और शेयर करते रहें और ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ने का प्रयास करें। धन्यवाद।